हेलो व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ गेहूँ की इतनी ज़्यादा टेस्टी हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ कि सिर्फ़ दो चम्मच तेल में बन जाएगी और मेरी ये गारंटी है कि आप इस रेसिपी को हफ़्ते में दो दिन ज़रूर बनाएँगे। तो चलिए इसे कैसे बनाते हैं तो स्टार्ट करते हैं। तो आपको एक बाउल लेना है, इसमें आपको एक कप दलिया लेना है। दलिया गेहूँ से ही तो बनता है, इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर विटामिन होते हैं और इससे पाचन क्रिया भी हमारी सही रहती है। अब इसमें हमें डालना है आधा कप पोहा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और फिर साथ में लेना है एक चौथाई कप दही और फिर हमने एक चौथाई कप इसमें पानी डाल दिया है और फिर इसे आपको मिक्स करना है। अच्छे से आप मिक्स कर दीजिएगा और अगर आपको थोड़ा पानी की ज़रूरत पड़े तो आप इसमें और भी डाल दीजिए, लेकिन आपको इस तरह से मिक्स करके रख देना है। कम से कम आपको एक घंटे के लिए रेस्ट पे रखना है जिससे दलिया अच्छे से फूल जाए। अब लीजिए, हमारे यहाँ पे दलिया भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, यानी फूल चुका है। अब हम ले लेते हैं मिक्सी जार, इसमें हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। साथ में हमने इसमें आधा कप पानी डाला है और फिर आपको इसे ग्राइंड करना है। बिल्कुल स्मूथ बैटर आपको इसे बना लेना है। तो लीजिए, हमारा यहाँ पे बैटर भी ग्राइंड हो चुका है। अब चलिए इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए, देख सकते हैं, बस आपको इस तरह से बैटर को कंप्लीट करना है। आपके चम्मच में कोटिंग हो जानी चाहिए, आपको पतला नहीं रखना है। अब इसमें आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालना है और साथ में आपको हरा धनिया, हरी मिर्च चॉप करके ले लेना है और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ज़्यादा मसाले का यूज़ हमने बिल्कुल नहीं किया है क्योंकि ये नाश्ता हेल्दी बनने वाला है। जो चीज़ें हमने डाली हैं सभी की सभी बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। हल्दी भी फ़ायदेमंद होती है, धनिया भी फ़ायदेमंद होती है और नमक तो टेस्ट के लिए ही डालेंगे। तो बस मिक्स करते हुए आपको इसमें थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच आपको बेकिंग पाउडर डालना है और दो पिंच आपको बेकिंग सोडा डालना है। अगर आप ये नहीं डालना चाहते हैं तो इसकी जगह पे आप इनो का इस्तेमाल कर सकते हो और थोड़ा सा पानी डालते हुए आपको मिक्स करना है। इससे क्या होगा, एक्टिवेट बहुत ही जल्दी से हो जाएगा। तो लीजिए, हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब चलिए चलते हैं पैन की तरफ़। तो आपको इसमें थोड़ा सा तेल अप्लाई करना है और फिर आपको बैटर लेना है। चमचा भर के आपको डाल देना है और फिर आपको हल्का सा फैला देना, ज़्यादा आपको फैलाने की ज़रूरत नहीं है। और ढक के आपको दो से तीन मिनट पकाना है जब तक कि ऊपर की सतह ड्राई ना हो जाए। तो ये देखिए, बस इस तरह से पक जाएँगे और ये देखिए कितना जालीदार नाश्ता हमारा बन चुका है। तो बस आप भी इस तरह से बनाइए, बहुत ही सुपर टेस्टी और बिल्कुल मुलायम। ये देखिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ। तो बस आप भी हफ़्ते में दो दिन इसे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही गजब का नाश्ता है। वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Bye bye.